तो भाई साहब स्वागत है आपका हमारे चैनल में। और आज के इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि आप किस तरीके से we make creators जैसा thumbnail बना सकते हैं। Let's start. पहले तो इस टेक्स्ट को डिलीट करते हैं। इसके बाद इमेज का साइज सेलेक्ट करते हैं। बैकग्राउंड कलर चूज करेंगे व्हाइट। एक इमेज इंपोर्ट करते हैं जो मैंने यूट्यूब के होम पेज का स्क्रीनशॉट ले रखा है। इसे क्रॉप करेंगे सिक्सटीन इंटू नाइन रेशियो में। इसके साइज को बड़ा करके इसे बीच में अलाइन कर देंगे। इसकी ओपेसिटी रखेंगे पाँच प्रतिशत। अब अपना इमेज इंपोर्ट करेंगे। इसका साइज और अलाइनमेंट आप अपने हिसाब से रख सकते हो। इसका शैडो एनेबल करेंगे। ऑफसेट एक्स रखेंगे बीस पे। कलर की ओपेसिटी होगी पचास पे और ब्लर रेडियस होगा पच्चीस पे। अब यूट्यूब का आइकॉन इंपोर्ट कर लेते हैं। इसका साइज छोटा कर लेंगे और इसे कॉर्नर में अलाइन कर देंगे। इसका शैडो एनेबल कर देंगे। ब्लर रेडियस होगा पच्चीस में और कलर की ओपेसिटी होगी पचास में। अब ऐड करते हैं अपना टेक्स्ट। फॉन्ट चूज करेंगे गॉथम बोल्ड। इसके साइज और अलाइनमेंट को अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेंगे। कलर होगा ब्लैक। इसी टेक्स्ट को कॉपी करेंगे और दूसरा टेक्स्ट टाइप करेंगे। साइज को छोटा कर लेंगे अपने हिसाब से और इसे कुछ इस तरीके से अलाइन करेंगे। इसके बाद अब टेक्स्ट बैकग्राउंड को अनेबल करेंगे। कलर रखेंगे ब्लैक। लेफ्ट पैडिंग और राइट पैडिंग आप अपने हिसाब से रख सकते हैं और बाकी टॉप पैडिंग हमारा दस में है और बॉटम पैडिंग ट्वेल्व में। आप अपना कलर चूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे रेड कलर को चूज कर लेता हूँ और टेक्स्ट का कलर होगा व्हाइट और इसे इमेज लेयर के नीचे रख देंगे। अगेन पहले टेक्स्ट को दोबारा कॉपी करेंगे और अपना कुछ भी टाइप करेंगे। इसे सही तरीके से अलाइन करेंगे। अगेन आप कोई भी टेक्स्ट कॉपी कर सकते हो। अपना टेक्स्ट टाइप करेंगे। इसके बैकग्राउंड को अनेबल करेंगे। कलर रखेंगे ऑरेंज और बाकी सारी चीजों को आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना। और अब इमेज को सेव कर लेंगे। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।